हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। हमारे घर के रोज़ के काम अगर हम थोड़ा सा tips के थ्रू करें ना, काम एकदम आसान हो जाएगा और हम अपने लिए भी थोड़ा सा समय बचा सकते हैं। ऐसे ही कुछ छोटे छोटे useful kitchen tips शेयर करेंगे। उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए tips हम देख लेते हैं। tips है मिर्च को लेकर। मिर्च तो हम सभी लोग ही खाते हैं तरकारी में, सब्जी में, लेकिन कई बार देखा जाता है जब भी हम मिर्च को काटते हैं ना, बहुत ज़्यादा तीखा होने के कारण कई बार हमारा हाथ बहुत ज़्यादा से जलने शुरू हो जाता है। जो लोग नए नए सब्जी वगैरह काटते हैं ना, उसको ये दिक्कत ज़्यादा होती हो। तो मिर्च को हाथ में लगाए बिना ही हम काट सकते हैं, हमारा हाथ भी नहीं जलेगा और हम अच्छे तरीके से मिर्च को कट भी सकते हैं। हमारे घर में जो इस तरह का कटा चम्मच होता है ना, इस चम्मच के अंदर इस तरह से मिर्च को पहले फंसा देंगे, फिर आसानी से हम मिर्च को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारे हाथों में मिर्च नहीं लगेगा और जलने का भी खतरा नहीं रहेगा। तो ज़रूर ये tips अप्लाई कीजिएगा, आपका जो हाथ है ना मिर्च के कारण नहीं जलेगा। करती हूँ ये tips आप लोगों को बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक छोटा सा कटोरी। कटोरी के अंदर डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब वाइट विनीगर। फिर इसमें क्या करेंगे और कुछ चीज़ हम इसमें डाल देंगे। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा जो कटन होते हैं ना, कटन के मदद से इस विनीगर को हम डुबो कर रख देंगे एक मिनट के लिए। फिर क्या करेंगे, हमारे घर में जो इस तरह का हेलमेट होता है ना, कई बार देखा जाता है एकदम से हेलमेट के जो कांच होता है गंदा हो जाता है धूल मिट्टी लगने का कारण। अगर हम अच्छे से इसको क्लीन नहीं करेंगे ना, इसका जो कांच है एकदम से गंदा हो जाएगा, धीरे-धीरे ख़राब हो जाएगा। तो हम जो कटन भिगो कर रखे थे ना विनीगर में, उस कटन के मदद से देखिए इस तरह से अगर क्लीन करेंगे ना, एकदम से हेलमेट का जो कांच है सामने वाला क्लीन हो जाएगा, नए जैसा चमक आ जाएगा और आपका जो हेलमेट है आप लंबे टाइम के लिए यूज़ कर पाएंगे। देखिए क्लीन करने के बाद देख सकते हैं कितना अच्छे तरीके से क्लीन हो गया है। पहले तो बहुत ज़्यादा गंदे थे ये हेलमेट। tips अच्छे लगे तो अप्लाई करना। फिर एक सूखा हुआ कपड़ा से हम क्लीन कर लेंगे। देखिए कितना अच्छे तरीके से क्लीन हो गया है हमारा हेलमेट। tips हम देख लेते हैं। हमारे घर में जो इस तरह का शूज़ हम पहनते हैं, बच्चे लोग पहनते हैं ना, कई बार देखा जाता है अंदर का जो सोल वाला हिस्सा होता है ना एकदम से ख़राब हो जाता है। और छोटे बच्चे जब इस तरह का शूज़ पहनते हैं ना, उसका पैरे तले बहुत ही ज़्यादा दर्द करना शुरू हो जाता है और जूता पहनने में एकदम ही पसंद नहीं करते, रोने लगता है। तो जूता तो हमारा एकदम से ठीक ही है, ख़राब नहीं हुआ है, तो हम इसको कैसे घर पर ही ठीक कर सकते हैं। जूता का जो अंदर वाला हिस्सा है मैंने इस तरह से बाहर निकल कर क्या करेंगे, जो इस तरह का पुराना मोज़ा है ना, मोज़े को इस तरह से इस सोल में पहना देंगे। फिर क्या करेंगे, इस तरह से हम जूते के अंदर इस तरह से सोल पहना कर मोजे को सेट कर लेंगे। इससे हमारा दो फ़ायदा होगा। एक तो जो बच्चे लोग हैं उसको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। अगर आपका जो बच्चे का इस तरह का शूज़ अगर बड़ा हो गया है, इस तरह से अगर मोजे पहनाएँगे ना तो देखिएगा आपका जो जूते एकदम से ढीला ढीला था वो एकदम से टाइट हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ tips काम आएगा, अप्लाई कीजिएगा तो फिर मुझे कमेंट करके बताना। tips हम देख लेते हैं फ्रेंड्स। चावल वगैरह तो हम सभी लोग ही खाना पकाते हैं हमारे गैस ओवन में। सब्जी दाल कई बार देखा जाता है जब भी हम कुछ पकाते हैं ना, दाल सब्जी तरकारी चावल, उसका जो मार होता है ना इस तरह से गैस ओवन के बर्नर से नीचे स्लैब में गिर जाता है, जो बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाता है और बदबू भी आने लगता है। और ये क्लीन करने के लिए बहुत ज़्यादा समय भी लगता है, इस तरह से कपड़ा से क्लीन करना पड़ता है। तो हम क्या कर सकते हैं, इस तरह से एक प्लेट ले लेंगे। प्लेट को क्या करेंगे, गैस का जो बर्नर है ना, बर्नर के अंदर इस तरह से रख देंगे। जब भी हम सब्जी चावल दाल वगैरह पकाएंगे, अगर नीचे गिरेगा ना, प्लेट में गिरेगा, हमारा किचन स्लैब एकदम से क्लीन रहेगा। अगर अच्छे लगे तो ज़रूर अप्लाई करना। चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। हमारे घर में जो सिंक एरिया होता है ना, हम तो बर्तन वगैरह धोते हैं, सब्जी वगैरह सिंक में धोते हैं, लेकिन कई बार देखा जाता है क्या सिंक का जो नल होता है ना, वो एकदम से जाम हो जाता है, पानी आसानी से बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो क्या करते हैं हम, पाइप को ठीक करने के लिए हम लोगों को फिर बहुत ज़्यादा पैसे का भी खर्च करना पड़ता है। तो किस तरह से हम सिंक को यूज़ करें, हमारा जो सिंक का पाइप है ना एकदम से क्लीन रहेगा, कभी भी उसके अंदर कोई भी चीज़ अटक नहीं जाएगा और एकदम से पानी क्लीन तरह से निकल सकता है। इसलिए क्या करेंगे, हमारे घर में जो इस तरह का दूध वाला पैकेट आती है ना, देखिए इस इस तरह का पैकेट मैंने ले लिया है। फिर क्या करेंगे, एक कांची की मदद से पैकेट को इस तरह से कट लेंगे। इस तरह का पैकेट क्या होता है ना, नरम होता है, आप बहुत दिन के लिए इसको आप इस्तेमाल कर पाएंगे। फिर क्या करेंगे, देखिए आप अपने हिसाब से कट लगा लीजिएगा। फिर छोटा-छोटा ना बहुत सारे छेद कर लेंगे जो आसानी से पानी इसके अंदर से चला जा सके, इसलिए बहुत सारा छेद करना होगा। और इसको हम कैसे यूज़ करेंगे फिर चलिए देख लेते हैं। देखिए हमारा जो ये प्लास्टिक है ना, एकदम से रेडी हो गया है। बहुत सारा छेद इसमें कर लिया है। फिर इस तरह का जो जाली है इसके अंदर इस तरह से रख कर हम इसको सिंक में सेट कर लेंगे। फिर जब भी हम बर्तन वगैरह धोएंगे, सब्जी वगैरह, इसके अंदर जो बड़ा बड़ा पार्ट होगा ना वो आसानी से पाइप में नहीं जा सकते हैं। देखिए मैं दिखा भी रही हूँ, जब भी हमारा चाय वगैरह हम खाते हैं उसका जो चाय पत्ती होता है, सब्जी का जो छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं ना, वो आसानी से सिंक में पाइप में अटक जाता है। देखिए कितना आसानी से जो पानी है ना, सारा पानी आसानी से निकल रहा है। फिर दिखा रही हूँ, देखिए जो सारे गंदगी है ना ये पॉलीथीन में आ गया है। फिर क्या करेंगे, हम पॉलीथीन को बाहर डस्टबिन में फेंक देंगे, नहीं तो आप इसको क्लीन करके दोबारा भी यूज़ कर सकते हैं। इससे आपका सिंक लंबे टाइम के लिए ख़राब नहीं होगा, पाइप आप यूज़ कर पाएंगे। तो tips ज़रा सा भी अच्छे लगे तो ज़रूर एक लाइक करना, उम्मीद करती हूँ काम आएगा। तो चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। tips है, इस तरह का जो कैंची होता है ना, हम सभी लोग तो यूज़ करते हैं कपड़े वगैरह व कुछ भी चीज़ काटने के लिए, लेकिन कई बार देखा जाता है हमारे घर में लंबे टाइम के लिए जब हम इसको यूज़ करते हैं ना, इसका जो धार होता है, शार्पनेस होता है, एकदम से कम हो जाता है, हम कुछ भी चीज़ आसानी से कट नहीं सकते। तो घर पर ही हम इसको किस तरह से धार करा सकते हैं। हमारे घर में तो नेल पेंट सभी के पास ही होता है। क्या करेंगे, नेल पेंट को अच्छे तरीके से कांची के ऊपर इस तरह से लगा लेंगे, दोनों साइड इस तरह से लगाना होगा। ये नेल पेंट लगाने के बाद नेल पेंट का जो बोतल होता है ना, उसका तला वाला हिस्सा ना मिश्रण होता है, मिश्रण इस तरह से ना हम देखिए घिसेंगे। इससे क्या होगा, कांची का जो धार है ना आसानी से चला आएगा, अगर जंग लग गया है वो भी रिमूव हो जाएगा। एक या दो मिनट के लिए आप एक काम कीजिएगा तो आपका हज़ार हज़ार रुपया खर्च होने से बच सकता है। फिर क्या करेंगे, मैं यहाँ पर ले लिया है एक स्क्रबर। आप कोई भी नए वाला स्क्रबर लेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। नए वाला स्क्रबर की मदद से इस तरह से स्क्रब करेंगे, इससे जो नेल पेंट है वो भी रिमूव हो जाएगा, जंग लगा है वो भी चला जाएगा और हमारा जो कैंची का धार है ना वो एकदम से चला आएगा। ये हमारा जो कांची है कितना अच्छे तरीके से क्लीन भी हो गया है, जो जंग लगा था वो भी चला गया है। कोई भी चीज़ हम आसानी से कट भी सकते हैं।